नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jac board 10वीं 12वीं के स्टेट टॉपर को मिलेंगे 3 लाख रुपए। Jharkhand में 10वीं और 12वीं के तीनों संकायों के टॉपर को राज्य सरकार नगद राशि देकर सम्मानित करेगी। Jharkhand academic council, central board of secondary education और council for the Indian school certificate examination board के फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड टॉपर को राशि का भुगतान किया जाएगा। फर्स्ट टॉपर को 3 लाख रुपए और सेकेंड को 2 लाख और थर्ड टॉपर को 1 लाख रुपए मिलेंगे। इसके साथ ही लैपटॉप और स्मार्टफोन भी दिया जाएगा। Jharkhand स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। संबंधित बोर्ड से टॉपर्स की लिस्ट मांगने की तैयारी चल रही है। बता दें 2023 में राशि का भुगतान नहीं किया जा सका था। शिक्षा विभाग इस साल 2024 में 10वीं और 12वीं के टॉपर्स के साथ साथ 2023 के टॉपर्स को भी यह राशि देगी। 2023 में राशि का भुगतान नहीं किया जा सका था। ऐसे में संबंधित बोर्ड से दोनों वर्षों में 10वीं और 12वीं के तीनों संकायों के टॉपर्स की लिस्ट मांगी गई है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से बोर्ड टॉपर्स विद्यार्थियों को लिस्ट आसानी से मिल जाएगी, लेकिन सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड की ओर से इसमें कुछ देरी हो सकती है। Jharkhand में लू लगने से 20 लोगों की मौत। Jharkhand के 24 में से 18 जिलों में लोग लू का प्रकोप झेल रहे हैं। इंसानों के साथ साथ पशु पक्षियों पर भी इसका असर दिखने लगा है। बृहस्पतिवार को सूबे में लू लगने से 20 लोगों की मौत हो गई है, जिसमें पलामू में 4 लोगों, सरायकेला में 2, गिरिडीह में 1, बिरहोर की मौत हुई है। बता दें Jharkhand में एक बार फिर पलामू सबसे गर्म रहा है। यहाँ का उच्चतम तापमान 47.4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने बताया है कि जल्द ही लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिलने के आसार हैं। उन्होंने बताया है कि 31 मई को भी Jharkhand में कई जगहों पर भीषण गर्मी पड़ेगी, लू चलेगी, खासकर उत्तर पश्चिमी भागों में, यानी पलामू और गढ़वा को अभी हीट वेव से राहत मिलने के आसार नहीं दिख रहे हैं। गोड्डा, राजमहल और दुमका सीटों पर प्रचार खत्म, एक को वोटिंग। Jharkhand के गोड्डा, राजमहल और दुमका लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में शाम प्रचार खत्म हो गया। चुनाव प्रचार आदि कार्यों को लेकर बाहर से उस क्षेत्र में गए लोगों का वहां से निकलना भी शुरू हो चुका है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने गुरुवार को निर्वाचन सदन धुरवा में प्रेस वार्ता के दौरान बताया है कि 7वें चरण के चुनाव के तहत 1 जून को निष्पक्ष और भयमुक्त मतदान के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। किसी भी अनहोनी से निपटने के लिए बाइक सवार क्विक रिस्पांस टीम भी तैनात की गई है। पूर्व में कुछ क्षेत्रों में नक्सली गतिविधि थी, लेकिन वर्तमान में इलाके में नक्सली गतिविधि का कोई खुफिया इनपुट नहीं है। दुमका के 3 बूथों को बदला गया है। वहीं मतदान कर्मी शुक्रवार को मतदान केंद्र के लिए रवाना होंगे और शनिवार को मतदान के बाद सभी मतदान कर्मी लौट जाएंगे। उन्होंने अपील करते हुए कहा कि इस बार दिन भर मतदान होगा, इसलिए सभी मतदाता मतदान जरूर करें।
Hemant Soren को राहत नहीं, कोर्ट ने बढ़ा दी न्यायिक हिरासत। कथित जमीन घोटाले में जेल में बंद झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की न्यायिक हिरासत की अवधि बढ़ा दी गई है। पीएमएलए कोर्ट ने बड़गाई अंचल के 8.46 एकड़ जमीन घोटाले में शामिल राज्य के पूर्व सीएम समेत 8 लोगों की न्यायिक हिरासत अवधि 2 हफ्ते के लिए बढ़ा दी है। जेल में बंद हेमंत सोरेन को गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अदालत के समक्ष पेश किया गया। पेशी के बाद अदालत ने हेमंत सोरेन एवं बड़गाई अंचल के निलंबित राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप, झामुमो नेता अंतु तिर्की, सदाम और अफसर अली, विपिन सिंह, प्रियरंजन सहाय और इरशाद अख्तर की न्यायिक हिरासत अवधि 2 सप्ताह के लिए बढ़ा दी गई है। अगली पेशी 13 जून को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही की जाएगी। बता दें कि हेमंत सोरेन 1 फरवरी से न्यायिक हिरासत में हैं। आर्मी जवान की पत्नी से गैंग रेप में एसआईटी गठित। भारतीय सेना के जवान की पत्नी के साथ हुए गैंग रेप मामले में ग्रामीण एसपी के नेतृत्व में एसआईटी का गठन किया गया है। टीम में 4 थाना प्रभारी और 2 डीएसपी को शामिल किया गया है। एसआईटी ने गैंग रेप मामले में अब तक 30 से ज़्यादा लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर चुकी है। कई लोग अभी भी पुलिस के हिरासत में ही हैं, जिनसे पूछताछ की जा रही है। बता दें, गुरुवार को रांची रेंज की डीआईजी अनूप बिरथरे ने मामले की गंभीरता से देखते हुए रांची एसएसपी और रूरल एसपी को बुलाकर गैंग रेप मामले में अब तक क्या कार्रवाई हुई है, इसकी जानकारी ली। डीआईजी अनूप बिरथरे ने बताया, गैंग रेप मामले में पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार करने का हर संभव प्रयास कर रही है। डीआईजी के अनुसार केस पूरी तरह से ब्लाइंड है। पीड़ित किसी भी आरोपी को नहीं पहचानती है। वे कुछ दिन पहले ही अपने बच्चों के साथ अपने नए घर में रहने के लिए आई थी। उसी दौरान इस अपराध को अंजाम दिया गया है। अब हर महीने होगी समग्र शिक्षा अभियान की समीक्षा। समग्र शिक्षा में चलने वाले कार्यक्रमों और गतिविधियों को अब हर महीने उपायुक्त और उप विकास आयुक्त समीक्षा करेंगे। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों को इसके लिए निर्देश दिए हैं। इसके तहत अब हर महीने जिलों के उपायुक्तों और उप विकास उपायुक्तों की अध्यक्षता में इसकी बैठक होगी। उपायुक्त झारखंड शिक्षा परियोजना के जिला कार्यकारिणी समिति के अध्यक्ष होते हैं। वहीं परिषद के स्मृति पत्र में अंकित है कि जिला कार्यकारिणी समिति की बैठक समय समय पर की जानी है, लेकिन किसी भी जिले की ओर से इसका सतत अनुपालन नहीं किया जा रहा है। जिलों में हर 3 माह में कार्यकारिणी समिति की बैठक होनी अनिवार्य है। इसके लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने स्तर से अग्रेतर कार्रवाई करेंगे। निर्देश के तहत भेजे गए पत्र में कहा गया है कि जिले के उप विकास आयुक्त के साथ भी समग्र शिक्षा की गतिविधियों की जानकारी व सुचारू क्रियान्वयन के लिए समय समय पर उनका सहयोग व मार्गदर्शन प्राप्त करने हेतु उनकी अध्यक्षता में भी बैठक करने की आवश्यकता है। गिरिडीह और बोकारो में डूबने से 5 बच्चों की मौत। गिरिडीह के देवरी और बोकारो के पेटरवार में डूबने से 5 बच्चों की मौत हो गई है। इनमें से 2 बच्चे सगे भाई हैं। देवरी के नावा आहर तालाब में गुरुवार को नहाने के क्रम में गहरे पानी में डूब जाने से गरडीह गांव निवासी कृष्ण विश्वकर्मा के 10 वर्षीय पुत्र शिवम कुमार एवं रमेश राणा के 11 वर्षीय पुत्र प्रियांशु कुमार की मौत हो गई है। जानकारी के अनुसार गरडीह गांव के कुछ बच्चे सुबह करीब 10:30 बजे दिन में नहाने के लिए तालाब गए थे। नहाने के क्रम में गहरे पानी में चले जाने से दो बच्चे तालाब में डूब गए। वहां मौजूद अन्य बच्चों ने शोर मचाकर इसकी सूचना ग्रामीणों को दी। जानकारी मिलने के बाद गांव के लोगों ने करीब आधे घंटे की मकसद के बाद दोनों बच्चों को तालाब से बाहर निकाला है। बिरसा मुंडा कारावास भेजे गए आलमगीर आलम। टेंडर कमीशन मामले में गिरफ्तार ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को 14 दिनों की पूछताछ के बाद कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उन्हें न्यायिक हिरासत में लेते हुए बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार होटवार जेल भेज दिया गया है। ईडी ने कोर्ट के आदेश पर 17 मई को पूछताछ के लिए आलमगीर आलम को जेल से अपने साथ ले गई थी। गौरतलब है कि टेंडर कमीशन घोटाला में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी की रिमांड पर मंत्री आलमगीर आलम का 14वां दिन पूरा हुआ है। पीएमएलए कोर्ट में प्रस्तुत करने के बाद उन्हें न्यायिक हिरासत में रांची के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा भेजा गया। इन 14 दिनों के पूछताछ में मंत्री आलमगीर के सामने ईडी ने पूर्व में गिरफ्तार उनके निजी सचिव संजीव लाल व संजीव लाल के नौकर जहांगीर को भी बैठाकर पूछताछ की है। कल्पना सोरेन ने आदिवासियों से की भावुक अपील। झामुमो के स्टार प्रचारक कल्पना मुर्मू सोरेन ने गुरुवार को राजमहल संसदीय क्षेत्र के प्रत्याशी विजय कुमार हांसदा के पक्ष में पतना के 8 गांवा फुटबॉल मैदान में अंतिम चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन ने केंद्र की मोदी सरकार से झारखंड का अधिकार मांगा था, इसलिए उन्हें साजिश के तहत जेल भेज दिया गया। झारखंडियों के स्वाभिमान की रक्षा के लिए हेमंत सोरेन ने जेल जाने से भी परहेज नहीं किया। कल्पना ने कहा है कि जब से झारखंड में गठबंधन की सरकार बनी, उसके साथ केंद्र ने सौतेला व्यवहार किया है। इसका जवाब 1 जून को आप सभी जनता को अपने वोट से देना है। उन्होंने कहा है कि वोट की शक्ति सबसे बड़ी शक्ति है, जो भारत के संविधान से मिली है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखित संविधान से देश चलता है। देवघर की टीम ने संडे क्रिकेट एकेडमी को 129 रनों से हराया। पटना में बिहार कैम्ब्रिज क्रिकेट अकादमी की ओर से आयोजित Rahul Sharma memorial cricket tournament में देवघर क्रिकेट अकादमी की टीम ने संडे क्रिकेट अकादमी को 129 रनों से हरा दिया है। बता दें 21 ओवर के निर्धारित मैच में देवघर टीम ने 8 विकेट के नुकसान पर 223 रनों का स्कोर खड़ा किया। टीम के आदित्य सम्राट ने 36 गेंद में 79 रन, प्रियांशु कुमार ने 20 गेंद में 39 रन व उत्कर्ष ने 38 रन बनाए हैं। संडे टीम के गेंदबाज आयुष सिंह ने 2 विकेट हासिल किए। वहीं लक्ष्य का पीछा करने उतरी संडे अकादमी की पूरी टीम 94 रनों के स्कोर पर सिमट गई। वहीं देवघर टीम के गेंदबाज संगम मिश्रा ने 18 रन देकर 6 विकेट व यश मिश्रा ने 2 विकेट हासिल किए हैं। धन्यवाद।